हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे baking से आप घर बैठे हजारों में अपनी कमाई कर सकते हैं। मुझे एक बल्क में cupcake बनाने का ऑर्डर मिला था, जिसमें मैंने एक ऐसी ट्रिक लगाई जिससे कि मैंने उन्हें महंगे दामों में बेचा, और इसको करते हुए मुझसे एक गलती भी हुई, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी ताकि आप उसे ना दोहराएं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने क्या किया, एक बड़ा सा पतीला लिया क्योंकि मुझे बहुत सारे cupcakes बनाने थे, और अपना क्रस्ट एंड क्रम का मैंने प्रीमिक्स लिया और इसके अंदर मैंने डाला पांच कप अपना ये प्रीमिक्स, क्योंकि फ्रेंड्स मुझे थर्टी cupcakes बनाने थे और एक टू फिफ्टी एम एल वाले कप से छह cupcake आराम से बनते हैं, तो उस हिसाब से मैंने पांच कप प्रीमिक्स ले लिया और उसी के मेजरमेंट के हिसाब से पांच टेबलस्पून मैंने डाल दिया ऑयल। और जब ये सारी चीजें मैंने डाल दी तब मुझे अचानक ध्यान आया तो मुझे तो चॉकलेट के भी cupcakes कुछ इसमें से बनाने थे। तो फिर क्या कर सकती थी फ्रेंड्स, मुझे इसके अंदर से अपना ऑयल निकालना पड़ा, प्रीमिक्स भी निकालना पड़ा। ये देखिए, तो मैंने क्या किया, पतीले को थोड़ा सा टेढ़ा किया और जितना ऑयल मैं निकाल सकती थी वो मैंने निकाल लिया, क्योंकि अभी मुझे इसमें से प्रीमिक्स कम करना था चॉकलेट फ्लेवर बनाने के लिए। तो ऑयल जितना लिक्विड ही था मैंने निकाल लिया और फिर जितना प्रीमिक्स साइड में से था उतना मैंने लगभग डेढ़ कप प्रीमिक्स इसमें से निकाल लिया। तो डेढ़ कप जो यहाँ कम किया है ना, उसी के मैं यहाँ नेक्स्ट चॉकलेट फ्लेवर वाले प्रीमिक्स से cupcakes बाकी के बना लूंगी। ये देखिए, तो अगर कभी आपसे भी ऐसी मिस्टेक हो जाए ना, आपका एक ही फ्लेवर का बन जाए और अगर आपके पास इस तरीके की पोजीशन हो कि आप उसे सेव कर सकते हैं, तो आप मेरी तरह इस तरह कर सकते हैं। ऑयल डाल लिया था बट मिक्स नहीं किया था, इसलिए मैं बच गई। तो यहाँ पर मैंने सब कुछ जब सेटल कर दिया उसके बाद मैंने इसमें डाला पाइनएप्पल फ्लेवर, क्योंकि मुझे थोड़े पाइनएप्पल और थोड़े चॉकलेट वाले बनाने थे। और पाइनएप्पल के हिसाब से मैंने डाल दिया येलो जेल कलर। अगर आपके पास पाइनएप्पल का इमल्शन है ना तो आप वो यूज कीजिएगा, उसमें फ्लेवर और कलर दोनों आ जाते हैं। अब इसमें धीरे धीरे पानी डालेंगे और बनाएंगे स्मूथ सा बैटर। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, जैसा केक का बैटर होता है ना, बिल्कुल वैसे ही कंसिस्टेंसी का आपको बैटर बनाना है। हल्का थिक रख सकते हैं आप, बट पतला बिल्कुल भी मत रखिएगा बैटर को। तो धीरे धीरे ही पानी देखिए मैं डाल रही हूँ और ये हमारा बन जाएगा स्मूथ सा बैटर। और अब इसके अंदर कुछ टेस्ट आ जाए कप के cupcakes के अंदर, तो मेरे पास यहाँ टूटी फ्रूटी थी येलो और रेड कलर की, खत्म ही हो चुकी थी ऑलमोस्ट, तो मैंने वो सारी डाल दी है।
ना और है ही नहीं।
और थोड़ा सा कलर मैं इसमें और डालूंगी सो that थोड़ा सा cupcake का जो कलर है ना वो डार्क आ जाए। और फिर मैं इसे कर लूंगी अच्छे से मिक्स। तो हमारा ये जो पाइनएप्पल फ्लेवर का cupcake का बैटर है वो रेडी है। थोड़ा देखिए मैंने कलर फिर से डाला है और ये हो गया है रेडी। अब जो डेढ़ कप प्रीमिक्स हमने इसमें से निकाला था और थोड़ा ऑयल निकाल लिया था, उससे अब मैं बाकी के चॉकलेट फ्लेवर वाले बना लूंगी, बट पहले इनको मोल्ड्स में डाल देते हैं। तो मेरे पास ये हार्ड वाले पेपर के मोल्ड हैं और आइसक्रीम का स्कूपर है, और इसी की मदद से मैं इसके अंदर ना लगभग एक एक स्कूप भर करके बैटर डाल दूंगी। तो जो स्टैंडर्ड साइज होता है ना फ्रेंड्स cupcake का, उतना ही हमें डालना है। पूरा भर देंगे ना अगर आप इस साइज को, तो आप फिर डेकोरेशन करेंगे तो आपकी डेकोरेशन बाहर आ जाएगी। तो केवल आधे मार्क तक ही आपको सभी में ये बैटर इक्वली डालना है। और cupcake सभी एक साइज के बने, आपका काम मैसी ना हो, उसके लिए कोई ऐसा स्पून या स्कूपर चूज कीजिए जिससे काम इजी हो जाए और फटफट हो जाए। ये देखिए, तो सभी के अंदर मैंने ये बैटर डाल दिया है और मेरा जो बैटर था वो ऑलमोस्ट इतनों में फिनिश हो गया है। ये देखिए, तो ये हमारे बन गए हैं पीस पाइनएप्पल फ्लेवर वाले Cupcake. अब मैं डेढ़ कप यहाँ पर चॉकलेट प्रीमिक्स लूँगी और फिर मैं अपने बना लूँगी दस यहाँ पर चॉकलेट फ्लेवर वाले कप केक्स। तो ये देखिए डेढ़ कप मैंने प्रीमिक्स डाल दिया चॉकलेट वाला, डेढ़ टेबल स्पून में डालूँगी ऑयल। तो ये वही ऑयल है जो हमने उसमें से निकाला था, लगभग डेढ़ टेबल स्पून ही निकला था, वो डाल दिया है। और डालेंगे पानी और इसको भी वैसे ही बैटर बना लेंगे थोड़ा सा थिक केक से, और बस हमारा ये रेडी हो जाएगा। चॉकलेट फ्लेवर है तो एक्स्ट्रा कुछ डालने के लिए आप इसमें चोको चिप्स डाल सकते हैं, टूटी फ्रूटी इसमें थोड़ी ठीक नहीं लगेगी, चाहे तो कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी डाल सकते हैं। मेरे पास ये डार्क कंपाउंड जो चॉकलेट के बनते हैं ना चोको चिप्स मार्केट के मोड कंपनी के, वही हैं, वही मैंने डाल दिए हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बैटर रेडी है। अब मेरे पास फिर से मैंने 10 मोल्ड ले लिए हैं दूसरी बेकिंग ट्रे पर, और इसके अंदर फिर वैसे ही हम बैटर डाल देंगे। ये देखिए, तो जहाँ मैं फंस गई थी ना कि मुझे सारे पाइनएप्पल के बनाने पड़ रहे थे, वो अचानक ध्यान आने पर मैं बच गई, मैंने प्रीमिक्स निकाल लिया और फिर मैंने चॉकलेट वाला बना करके अपनी बिगड़ी हुई <laughs> बाजी जो थी वो संभाल ली। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने ये एक किटी पार्टी के लिए बनाए थे। तो कभी होता है ना लेडीज को चॉकलेट पसंद नहीं होता है, किसी को पाइनएप्पल पसंद नहीं होता, तो मिक्स रहे इसलिए जिन्होंने ऑर्डर दिया था उन्होंने कुछ ऐसा मुझे बोला था। तो ये बन गए हैं हमारे दस वाले चॉकलेट फ्लेवर वाले कप केक्स। अब यहाँ पर फ्रेंड्स ऑर्डर बड़ा था तो मैंने सोचा अपना बजाज वाला आज ओटीजी यूज करती हूँ, एक साथ उसमें केक बेक हो जाएँगे। तो इसको मैंने 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया। आप 150 से 200 डिग्री पर टेम्परेचर के बीच में इसे प्रीहीट कर लीजिएगा और जब ये प्रीहीट हो जाएगा तब इसके अंदर अब मैं अपनी ये बेकिंग ट्रे सेट करूँगी। तो एक तो मैं ऊपर वाली में सेट कर दूँगी जिसमें 20 हमारे पाइनएप्पल फ्लेवर वाले हैं, और नीचे की तरफ मैं अपनी जो जाली वाली रैक होती है ना उसको फिट कर दूँगी जिसमें हमारे 10 चॉकलेट वाले Cupcake हैं। अब इसको हम बेक करेंगे। तो यहाँ पर टेम्परेचर तो मैं दे रही हूँ 170 और टाइम मैं यहाँ पर दे दूँगी इसमें 25 मिनट, और उसमें हमारे ये सारे 30 के 30 Cupcake एक साथ रेडी हो जाएँगे। मैं बार बार Cupcake बोल रही हूँ फ्रेंड्स, बेसिकली ये मफिन्स होते हैं। जब क्रीम इसके ऊपर लग जाएगी तब हम इसे Cupcake कह सकते हैं। तो 25 मिनट में मेरे देखिए सारे ये कपकेक्स फिर से Cupcake रेडी हो गए हैं। और क्या बोलूं फ्रेंड्स इन्हें। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। अब सबको बाहर निकाल लेते हैं और कर लेंगे ठंडा। तो देखिए कितने बढ़िया राइज हुए हैं, कोई भी बाहर ओवरफ्लो नहीं हुआ क्योंकि हमने एकदम बराबर मात्रा में बैटर इनमें सब में डाला था। अब ये फ्रेंड्स एक्स्ट्रा कुछ टेस्टी बने तो अब मैं इनके अंदर फिलिंग डालूँगी। तो उसके लिए क्या करना है, आपको स्पून से इस तरीके से बीच में से इसकी हल्की हल्की कैविटी बनानी है। अब मेरे पास तो ये मेजरिंग स्पून का जो स्टील का स्पून है वो है, बट ये ना हो तो आप चाकू से थोड़ी सी स्पेस बना लीजिएगा। और इसकी जो कैप सी है ना, जो केक का पीस हम निकालते हैं, वो आपको इसी के अंदर सेट कर देनी है ताकि आपकी दूसरे किसी Cupcake से मिस ना हो और वो बराबर उसमें फिट हो जाए। ये देखिए धीरे धीरे सभी में मैं ऐसी कैविटी कर लूंगी। और अब फ्रेंड्स इसके अंदर फिलिंग आप बहुत तरीके से कर सकते हैं। जो मालास की फिलिंग का पैक आता है वो ले सकते हैं, क्रश ले सकते हैं, या इस तरीके से देखिए मैंने ये वेरी बेरी का जो क्रश है वो लिया है और मेरे पास चेरी की फिलिंग भी है तो वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। बट अगर फिलिंग नहीं है ना तो डायरेक्ट आप क्रश भी इसमें यूज कर सकते हैं।
तो अब जितनी कैविटी है ना उसी के हिसाब से मैं इसके अंदर ये मिक्सचर डाल दूँगी। लगभग हाफ़ टी स्पून इसके अंदर चला जाता है और जो पीस आपने इसका ऊपर से निकाला ना केक का, वो वापस वैसे ही फिट करना है। तो जब आप इस Cupcake को खाएँगे ना फ्रेंड्स, तो एक फीलिंग आपके मुँह में आएगी, एक टेस्टी सा लिक्विड जब टेस्ट आएगा ना तो बहुत मजा आएगा। और चॉकलेट वाले मैंने तो चेरी और बेरी की फिलिंग डाली है और पाइनएप्पल वाले में हम पाइनएप्पल का क्रश डालेंगे, बट मेरे पास फिलिंग है तो मैं वो भी डाल दूँगी ताकि एक्स्ट्रा टेस्ट आ जाए। और अभी ना मैं इसकी प्राइसिंग भी आपको बताऊँगी, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं मैम Cupcake कितने में आपने दिए। तो आज मुझे वॉइस ओवर करते समय और बनाते समय भी इसकी प्राइसिंग का ध्यान था, तो वो भी आपको बताऊँगी। बट पहले पाइनएप्पल वाले पूरे तो कर लें। यहाँ पर मैंने देखिए फिलिंग और क्रश दोनों मिक्स कर लिए हैं और सेम वैसे ही इनके कैविटीज में भी इसको फिल कर देंगे। तो जिस भी फ्लेवर के आपको Cupcake बनाने हो ना, उसकी फिलिंग जरूर डालिए फ्रेंड्स। नॉर्मली Cupcake बनाकर उसके ऊपर क्रीम मत लगाइए, क्योंकि उसके अंदर कोई मॉइस्चर नहीं जाएगा ना तो केक बहुत ड्राई लगेगा। और इस फिलिंग से क्या होता है, थोड़ा सा केक मॉइस्ट हो जाता है, खाने में भी मजा आता है। और मतलब आप कभी देखे देखिएगा, जिस भी Cupcake कस्टमर को आप देंगे ना वो आपसे दोबारा मांगेगा। चलिए फिलिंग सब में हो गई है। अब मैंने ली अपनी क्रीम और उसमें डाल दिया येलो जेल कलर। मेरा पाइनएप्पल फ्लेवर वाला इमल्शन फ्रेंड्स खत्म हो गया है, उससे बहुत प्यारा इफेक्ट आता है, बट कोई बात नहीं, मैंने इसमें कुछ बूंदे पाइनएप्पल फ्लेवर की भी डाल दी है और कलर डाल करके ना हल्का सा स्मच किया है, मिक्स नहीं किया है। और ये एन वन और टू डी दो बड़े बड़े स्टार नोजल हैं, उनमें मैंने पाइपिंग बैग को फिट करके क्रीम भर ली है, क्योंकि अभी मुझे पता है चेंज करना होगा। और सभी पर मुझे यही कलर के रोजेट बनाने हैं, इसलिए मैंने एक साथ बना लिया। चॉकलेट वाले पर कोई चॉकलेट फ्रॉस्टिंग यूज नहीं करनी है। अब यहाँ पर देखिए, एक तो ये स्टाइल था जो मैंने पहले वाले में बनाया है रोजेट का, और एक ये है कि बीच में स्टार्ट किया और एंड तक आ गए। तो पहले वाले से सेकंड वाला ज्यादा ठीक बना है, इसलिए मैं वही वाला पैटर्न सब पर बनाऊँगी। और यहाँ देखिए पाइपिंग बैग एकदम भरा हुआ है, तो दो हाथ से बना रही हूँ और बिल्कुल एक जैसे ही आपको घुमाना है। ये देखिए कितने प्यारे रोजेट बन रहे हैं। यहाँ ना मैंने एक मिस्टेक की, खुले खुले आपको Cupcake रखने हैं और तब design बनानी है, नहीं तो क्या होगा क्रीम जो होती है एक की दूसरी में चिपक जाती है और design खराब हो जाती है। बट काम होता है ना तो उस वक्त ध्यान ही नहीं रहता है कि अलग करना चाहिए। एक ही ट्रे में रखे थे और फटाफट फटाफट सब पर मैंने रोजेट बना लिए। जब भी आपको बल्क में ऐसे कोई ऑर्डर बनाना हो ना, तो ये वाली जो design है वो सबसे बेस्ट है। जितनी Cupcake पर क्रीम जानी चाहिए उसको ये देती है और मतलब मजा आ जाता है। और ये देखिए चॉकलेट वाले पे भी मैंने बना दी और कलर को मैंने अच्छे से मिक्स नहीं किया था ना, उसकी वजह से देखिए कितना प्यारा येलो व्हाइट सा शेडेड इफेक्ट आ रहा है। ये देखिए तो सभी पर मैंने यही वाली decoration देख ली कर ली है और हमारे थर्टी के थर्टी cupcakes रेडी हो गए हैं। तो जब ये बन गए तो मैंने इसकी फोटो वगैरह ले ली, फिर बाद में सोचा इनके ऊपर कुछ बॉल्स डाल देती हूँ। बट जब मैंने बनाए थे ना तो भेजने के टाइम पर टाइम का कुछ पीरियड था तो मैंने जब नहीं डाले, अदरवाइज बॉल्स क्या होती हैं क्रीम के ऊपर ना कलर छोड़ देती हैं, मेल्ट हो जाती हैं। तो जब आपको देने हो ना जस्ट उससे पहले ही कुछ बॉल वगैरह डालिएगा। तो यहाँ colourful mix and match colour की थी तो वो मैंने स्प्रिंकल कर दी है सभी पर।
और इसको मैंने फ्रेंड्स ट्रे से ही दिया था क्योंकि मेरे साइड वाले आ, किसी को चाहिए था तो पैक नहीं किया, बॉक्सेस में नहीं डाला, बट ऐसे कपकेक्स के बॉक्सेस आते हैं मार्केट में, आपको परचेज कर सकते हैं। मेरे किसी भी वीडियो में आप cupcake वाले में देख सकते हैं। और यहाँ देखिए मैं तैयार हूँ क्योंकि जहाँ ये देने थे ना वहाँ मैं खुद भी <laughs> इन्वाइटेड थी। तो ये cupcake जिस दिन बनाए फ्रेंड्स उस दिन एक fondant केक का ऑर्डर भी था, जिसको देखिए मैंने एक साथ प्लेस कर दिया है। मैंने बोल दिया था घर में कि मैं जा रही हूँ, जब कोई लेने आए तो उसे दे दीजिएगा। और इस तरीके से फ्रेंड्स उस दिन का मेरे ये दोनों ऑर्डर्स का काम कंप्लीट हुआ। तो I hope आज की इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। और हाँ फ्रेंड्स, अब कपकेक्स का प्राइस भी बता देती हूँ। मैंने एक cupcake जो है थर्टी रुपीज में सेल किया। तो ये थर्टी थे, थर्टी इंटू थर्टी, नौ सौ रुपए का मेरा ये ऑर्डर था और साथ ही नौ सौ रुपए का ही मेरा केक था। तो देखिए घर बैठे मेरी हो गई अठारह सौ रुपए की कमाई। और ये वो पार्टी थी जहाँ पर ये सर्व हुए थे। और cupcake सभी को फ्रेंड्स पसंद आए। कोई मूड में नहीं था कि मैं इसे घर जाके खाऊंगी, लेकिन खुशबू से वो इतना मतलब उसका दिल ललचा गया कि उन्होंने सबने वहीं खा डाले। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को मेरी ट्राई कर सकते हैं। आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, रिस्पॉन्स मिलेगा और आपकी कमाई भी अच्छे से होगी एंड प्रॉफिट भी होगा। तो इस वीडियो से अगर कुछ देखने को और सीखने को मिला हो तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। और अगर आप मेरे डेली व्लॉग्स वगैरह देखना चाहते हैं, मैं शॉपिंग कैसे करती हूँ, काम कैसे करती हूँ यूट्यूब पर, तो उसके लिए Taramadhu डायरीज जो कि मेरा दूसरा चैनल है उसको प्लीज विजिट करके SUBSCRIBE करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए तो बस इतना ही, लेकिन कल मैं आपके लिए fondant से रिलेटेड एक बहुत ही धमाकेदार सा वीडियो लेके आ रही हूँ, तो जरूर देखिएगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर।